मूवी के स्टार्टिंग सीन में एक बाच्छा अपने सिपाहियों के साथ एक ड्रैगन का पीछा करते हुए उसके घार में चला जाता है। घार में जाने पर बाच्छा किसी चीज़ को वोर से देख रहे थे जिस दुरान ड्रैगन उन लोगों के उपर आग से हमला करता है औ यहां के लोग भोग से मर रहे हैं और एलोडी जो कि इस मूवी की में करेक्टर है वो यहां की शेजादी है जिसके लिए आज एक बहुत बड़े किंडम से एक प्रिंस का रिश्टा आया है जिससे उसके डैट बहुत जादा खुश थे क्यूंकि उन्हीं लग रहा था कि अ इस समुंदरी तौफान के अंदर कुछ ड्रैगन्स भी दिखाए दिये थे फैर अब यह लोग महल पहुँ जाते हैं अलोडी को यह महल बहुत अच्छा लगा था अपने महल से बहुत बड़ा इस महल में उनके इस तकबार एक शाही नो करने किया था और इन्हें आराम करन है और हम कर ही शादी करेंगे इस बारे में मुझे आप से थोड़ी बात करी है जिसके बाद प्रिंस और एक बात करने के बात्यारे को बघते हैं खहते हैं और एक पहाडी तक पहाड़ी और लिगे देखती है प्रिंस कहते हैं हाँ वो पहाड़ियां बहुत एहम है उसके अंदर बने एक गार में हमारी कुछ पुरानी रस्त में होती है जो के हमारी शादी के बाद भी होंगी और हम शादी वाले दिन भी वहाँ जाएंगे जिसके अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि अलोडी की डैड काफी परिशान थे जब से वो कुईन से मिले थे ऐलोडी की मॉम जब उनसे उनकी परिशानी पूच्टी है तो उनके कुछ ना बताने पे वो कुईन से बात करने का फैसला करती है लेकिन कुईन तो पहुत ही जादा मखरूर है वो एलोडी की मौम से ये कहते हुए बात नहीं ड़ती कि वो एक छोटे गिंडम से आई है वो अपनी दोनों बेटियों के पास आती है और उनसे कहती है मुझे लग रहा है कि कुछ बहुत बुरा होने वाला है बातों के दुरान एलोडी के डैड भी हाँ चाती है जो बातों म अलोडी को पहले ही बता दिया था कि वहाँ उनकी कुछ रस्मे होंगी पहुँचते हैं पहाड के अंदर एक गार तक जहां पर इस किंडम के लोग पहले सही उनका इंतजार करें थे कुईन एलोडी को बताती है कि इस गार में एक ड्रैगन रहती है जो सो साल पहले हमारे कि अच्छा भी उससे नहीं जीत पाए अपनी जान बचाने के लिए हमारे राजाने उनसे डील की कि वह अपनी तीनों बेटियों को इस ड्रैगन को दे देंगे जिसके बाद इस ड्रैगन ने कभी हमारी किंडम पर हमला नहीं किया उस दिन के बाद से आज तक हम ये रसम करते आ रही है क्वीन फ्रिंस और अलोडी दोनों की हाथों पर कट लगा कर दोनों की हाथों को मिला देती है और उनसे कहती है कि अब से तुम दोनों एक हो चुके हो फ्रिंस अलोडी को गोद में उठा लेते हैं अलोडी शर्मा भी नहीं थी लेकिन वो बहुत खुश भी थी क्यो अलोडी को उसके डैड की आवाज आती है ये आवाज सुनते ही ड्रैगन भी उपर से नीचे अलोडी के डैड को देखने के लिए चली जाती है और यहां से अलोडी भी अपने डैड की तरफ जाने के लिए नीचे उतरती है और रास्ते में उसे बहुत सारे सोने के साथ तीन के टूटे हुए अंडे भी नजर आती हैं इन चीजों को देख उसे समझ आया था कि कोई ने जो से कहानी सुनाई थी उसमें आधा सच और आधा जूट था कि ड्रैगन ने उनके लोकों को मारा था असल में तो बहाचा जब काफी सालों पहले इस गार के अंदर आए तो उन्ह पेट से अपनी जान की भीग माग रही है आंद ने बाच्छण से कह था कि मैं तुम्हें भी तरपता देखना चाहती हूं मुझे तुम्हारी हर पीडी से तीन बच्चे चाहिए होंगे जिनकी कुर्बानी लेने के बाद ही मैं तुम्हें और तुम्हारी केंग्डम को शांती से रहने दूँगी तीन दुबारा प्रेसेंट में आते हैं जहां अलोडी के डैड अपनी बेटी को आवास दे रहे थे और तब ही उनके सामने ड्रैगन आ चाती है वो ड्रैगन से कहते हैं कि मैं अपनी बेटी को वापस लेने आया हूँ चाहे इसके लिए मुझे तुम से लड़ना भी पड़े मैं लडने के लिए तैयार हूँ ड्रैगन उससे कहते हैं तो फिर बुलाओ अपने बेटी को यहीं बुलाओ अलोडी के डैड जोर से कहते हैं अलोडी तुम जहां भी हो यहां मत आना ऐसा कहते ही ड्रैगन को गुसा आजाता है और वो अपना एक नेल अलोडी के डैड के सीने में स्टाप कर देती है अपने डैड को अपनी आँखों के सामने मरता देख अलोडी के मुझ से चीफ निकली थी जिससे ड्रैगन का धिहान बटकता है वो अलोडी को ढूनने के लिए दूसरी दरफ जाती है तो मौका पाते ही अलोडी अपने डैड के पास आ जाती है जिस जंजीर से वो लोग यहां आए थे उस जंजीर को इस्तमाल कहते हुए अलोडी उपर की तरफ जा रही थी और ड्रैगन भी उसे देख चुकी थी बाहर बार ड्रैगन के आँख के हमले से बच्टे हुए वो किसी तरह इस गार से बाहर निकली जाती है दूर महल में कुईन ये सब कुछ देख रही थी वो भी उससे में थी और कहती हैं कि ये सब अलोडी की वज़ा से हो रहा है और मैं ये सब ठीक करके ही रहूंगी शिप में अलोडी की बहन जो वहां पहारों पर लगी आग को देख रही थी उनको कुईन चाको मार कर यहांचे चले की थी अगले दिन चुपते चुपाते ही अलोडी भी अपनी शिप तक बहुच गई थी जहां वो अपनी जखमी माह से मिलती है जो अलोडी से कहती है कि मैं बल्कुल ठीक हूँ, मैं अपना ख्याल रख लूँगी जाओ तुम अपनी बहन को ढूडो, जसको वो तुम्हारी जगा ड्रैगन के सामने कुर्बान करने वाले है यहां अलोडी अपनी मॉम को बताती है कि हमारे डैड भी अब नहीं रहे यह बताने के बात वो फोरण ही गार की तरफ निकल जाती है तुम्हें वो जानती थी कि कुईन उसकी बहन को लेकर गार की तरफ गई होंगी जाँ सच में कुईन अपने हाथ पे और अलोडी की बहन के हाथ पे कट लगा कर अपना खून उसकी खून में मिक्स करकर उसे नीचे खाई में फैंक देती है और ड्रैगन अलोडी की बहन को पकड़ लेती है अलोडी भी इस टाइम तक गार में पहुँच चुकी थी पर किसी को उसके बारे में नहीं पता था क्योंके प्रिंस ने अलोडी को ठाकर नीचे खाई में गिरा दिया था जहां गिरते ही अलोडी बिचारी बेहोश चाती है जब उसे होश आता है तो वो मदद करने के लिए चिलाती है और यहां सोती हुई ड्रैगन को उसकी आवास से होश आ जाता है जब कोई अलोडी की मदद करने के लिए नहीं आता जैसे ही वो देखने के लिए आके जाती है तो देखती है कि कुछ उड़ने वाले कीड़े आग से जलकर मर गई हैं जो आग ड्रैगन के लगाई हुई थी मुझे शाही खोन की बदबुआ रही है इससे पहले कि अलोडी के साथ कुछ बुरा हो जाता वो वहाँ से भागती है और ड्रैगन उसे वहाँ से भागता देखकर अपनी आग से उसके उपर हामला कर देती है भागते भागते यहां अलोडी एक चोटी केव में आ गई थी पर ड्रैगन की आग से पूरी तरह बचने ही पाही थी उसका पाउ बुरी तरह जल चुका था वो अपने कपड़े फाड़ कर अपने पाउं के सखम को बांध लेती है अलोडी हाँ नहीं मान सकती थी उसे किसी भी हाई में यहां से भागदा था वो उटकर इस जगा को एक्स्प्लोर करना शुरू करते थी है और आके जाने पर उसे नेली रोशनी दिखाए देती है उस रोशनी का पीछा करते हुए जब वो उसकी करीब पहुंचती है तो बता चला है कि ये एक दिरख्त में से निकल रही थी अलोडी इस दिरख्त के पास जाना चाती थी लेकिन दर्म्यान में एक बहुत बड़ी खाई थी पीछे ड्रैगन था तो आगी खाई कहीं तो उसे मनना ही था वो यहां से जंप करने का फैसला करती है लेकिन उसके एक अलत स्टेप ने उसकी जान खत्रे में डाल दी थी वो आप खाई के अंदर गिरने वाली थी पर अपने हाथ में पकड़े चाकू की मदद थी वो अपने आपको बचा कर खाई के दूसरे दरफ आ चुकी थी यहां जिस दरफ से नेली रोशनी निकल रही थी असल में उस दरफ पे कुछ चोटे-चोटे चमकने वाले क्लीडे थे लोडी दुबारा अपनी ड्रस को फाड़ कर एक पॉट बनाते हुए उसके अंदर काफी सारे कीडों को फेड़ लेती है ताकि आगे चलने पर वो उसके लिए एक लैंप का काम करें थोड़ी आगे जाने पर अलोडी को पानी का एक चोटा साथ चश्वा भी बिला था अलोडी पानी भी निकलने मुख खोलती है लेकिन तब ही उपर की तरफ ड्रैगन आ जाता है और उसके उपर अपनी आग से हमला करता है जिसे बचने के लिए दुबारा अलोडी वहां से भाग जाती है अलोडी दुबारा एक चोटे से गार में चुप गई थी और ड्रैगन इस बारा अलोडी से कहती है कितना बच्ची जाओगी मुझसे कभी तो मैंने हाथ आओगी इस चोटी सिगार के अंदर बहुत सी लड्कियों के नाम लिखे हुए थे जिन्हें पर अलोडी समझ आती है कि यहाँ पर बहुत सी लड्कियों को कुर्बान किया गया होगा वो इन सारी चीजों से काफी ठक चुकी थी उसे नीद आ जाती है और जब वो सोके उड़ती है तो जो कीडे उसे कपड़े में जमा किये हुए थे वो सारी कीडे इसकी जखम बे बैठे हुए थे इन्हें देखकर एलोडी बहुत साथ अगपरा जाती है जिससे फॉलो करते हुए वो यहां से बाहर निकला जाती थी पर रास्ता नुकीले पत्थरों से भरा था यह पत्थर उसे लगकर वो मर जाती लेकिन वो इतने भी बुजदिल नहीं थी वो जोर से किसी को आवास देना चाहती थी लेकिन इतनी उपर से कोई उसे सुन भी ना पाता उसे यहां पर कुछ गोडों के दोडने की आवास सुनाई देती है और इतने में यहां पर ड्रैगन भी उसके साब दे आ जाता है जो ड्रैगन से लड़ने में उसकी कहा मास सकती थी से इंकर ठोकर दिखाया चाता है कि अभी तक ड्रैगन ने ऐलोडी की बहन को नहीं मारा वो अपने मरे बच्छों के पास पैठी थी और ऐलोडी की बहन से कह रही थी जिससे ड्रैगन को उसके आने का पता चल जाता है और ड्रैगन जैसे ही उसे ढूलने के लिए दूसरी दरफ निकलती है तो यहाँ एलोडी अपनी बहन के पास आ जाती है इससे पहले कि एलोडी अपनी बहन को बचा कर यहाँ से ले चाती है ड्राइगन यहां पर दुबारा आजाती है अलोडी ड्राइगन से कहती है कि हमारे साथ जूट बोला गया था हमें कहा गया था कि तुम उनके किंग्डम पर हमला करती थी पर सच ये था कि उन्होंने तुम्हारे बच्चों को मारा है ड्राइगन कहती है जो भी है तो वो तुम्हारे बड़े ही ना बतला तो मैं उनका तुम्हारे से ही लूँगी एलोडी बताती है नहीं हम उनके बच्चे नहीं है इससे पहले कि एलोडी ड्राइगन को और कुछ बताती ड्रैगन अपनी आग से उसके उपर हमला कर देता है जिससे बचने के लिए जब एलोडी पीछे की तरफ होती है तो पानी मिकर जाती है उसे अब बहुत जादा दर्द हो रहा था ड्रैगन तुबारा उसे पकड़ कर अपने नेल से उससे जखमी कर देती है और इस मरतबा अपने आपको किसी बड़े नुकसान से बच्चाने के लिए एलोडी ने अपनी तलवार के सर्ये उसकी आग पर हमला कर दिया था इस हमले से ड्रैगन को खुस्सा आगिया था जैसे वो एलोडी को दूर फैंकर उसके उपर अपनी आग से हमला करती है लेकिन वहां मुझूद पत्थरों से टकरा कर ड्रैगन की अपनी ही आग उसे ही जलाने लगी थी ड्रैगन जल कर बहुत जादा सखमी हो गई थी और अब एलोडी उसे बताती है कि ये देखो मेरे हाथ का सखम ऐसे ही कट लगाकर अपना खून हमारे साथ मिलाकर हमेश शाही खून बनाकर तुम्हारे सामने पेश किया जाता था हम असल में उनके बच्चे नहीं हैं मोत अपने घर बड़े स्कून से रह रहे हैं और हम जैसी महसूम लड़कियों को कुर्बान कर रही है और तुमने भी कौन सा उनके साथ कुछ अच्छा किया जैसे उन्होंने तुम्हारे बच्चो को मारा वैसे तुम भी किसी के बच्चो को मारती आ रही हो सचाई चानने के बाद ड्राइगन काफी दुखी हो जाती है और वह लड़ी से कहती है कि मेरी सजा यही होनी चाहिए कि मैं मर जाओ को मुझे मार दो लेकिन यहाँ ऐलोडी उसे नहीं मारती और छोटे छोटे चोटे कीडे जो उसने यही गार से कटे किये थे वो ड्राइगन पर लगा कर वो ड्राइगन के सखमों को ठीक करती है जिसके बाद अब वो बदला लेने के लिए असल गदारों के पास आई थी यनि उस किंड़म में प्रिंस और कुईन के पास जिनोंने उसे शादी का जहांसा देकर वार में ड्राइगन के सामने फैंका था यहाँ प्रिंस उसी जैसी एक और लड़की को शादी का जहांसा देकर ड्राइगन के सामने कुर्बान करने की तैयारी करें थे एलोडी उसे सचाई बता कर यहां से भाग भी को कहती है। जिसके बाद एलोडी यहां कड़े सब लोगों को कहती है कि जिस जिसने अपनी जान बचानी है वो यहां से चला चाए। Queen केती है, अरे लड़की, तुम्हें क्या लगता है, कि तुम अगर dragon से बचाई हो, तो हमें दरा सकती हो, तुम अकेली हमहारा क्या भी पिगाड़ लोगी, ऐलोडी केती है, मैं अकेली थोड़ी ना हूं, उसके ऐसा कहती ही, आसमान में उरती हुई ड्रैगन इस महल के ऊपर आचाती है ड्रैगन यहां की रॉयल फैमली के साथ उनके पूरे महल को भी आग से तबाह कर चुकी थी उसका बतला अब सही मानों में पूरा हो गया था जिसके बाद कहानी के आखरी सीन में हमें दिखाया जाता है कि इस किंडम पर अलोडी उसकी बहन और इसकी मॉम है वो अपने किंडम पर वापिस जाने की तयारी कर रही है और अलोडी अब अपनी मॉम से कहती है कि मुझे यकीन है कि आप मेरे डैट की जगा इस किंडम के खजाने को लेकर हमारे किंगडम के साथ साथ इस किंगडम को भी काफी अच्छे से चिला लेंगी ये सुन उसकी मौम काफी हुश होती है और ये लोग अपने किंगडम की तरफ निकल जाते हैं जहां अब वो ड्रैगन भी एलोडी की ड्रैगन बनकर उनके साथ जा रही थी और यही दिखाते हुए ये कहानी यहां खतम हो जाती है